अगर कोई सोचता है कि वह काफ़ी कोशिश कर रहा है, लेकिन उसकी कोशिशों को पहचाना नहीं जा रहा, तो उसे खुद को यह प्रेरणा कैसे देनी चाहिए कि मुझे वाकई इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कहते हैं। मुझे वही करते रहना होगा जो मैं कर रहा हूँ। मुझे खुद को बेहतर बनाना है। उन लोगों के लिए आपका क्या संदेश है जो ये सोचते हैं कि कभी-कभी उनके प्रयास उन्हें पहचान नहीं दिला पाते जैसी वे चाहते हैं?
See, these are too extremes, I don't give a damn, it's not going to work, especially if you're in the retail.
देखिए, ये ज़्यादा हो जाएगा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये काम नहीं करेगा, खासकर रिटेल उद्योग में। अगर आप कहें मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो धंधा खत्म।
If you say, I don't give a damn, you're out of business.
साथ ही ये सोचना कि मेरे प्रयास से नतीजे नहीं मिल रहे हैं, मुझे लगता है कि कई लोगों को ऐसा लगता है।
At the same time, thinking my efforts are not giving the necessary result, I think a whole lot of people
यानी उनके हिसाब से वे बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, पर दुनिया को भी ऐसा मानना होगा।
I'm saying in your assessment, you may be doing great, but the world has to recognize too.
जब दूसरे आपके काम के फायदे देखेंगे, सिर्फ तभी आपको पहचान मिलेगी।
Somebody else has to see value to what you're doing, only then you'll find recognition.
अगर आपके हिसाब से आपका काम कीमती है तो दूसरों से श्रेय मिलने की चिंता छोड़िए।
If you feel it's valuable, you're doing it, then don't bother about other people's recognition.
पर अगर आपके काम से उनका फायदा हो, इसे समझते हैं, वे आपके काम को बढ़िया तभी मानेंगे जब उन्हें उससे फायदा होगा, वरना वे उसे बढ़िया नहीं मानेंगे।
But if what you're doing is useful to them, let's understand this, not because what you're doing is great, because what you're doing is useful to them, they will say, oh, this is wonderful.
तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिल्कुल काम नहीं करता।
So, I don't give a damn definitely doesn't work. But whether other people recognize you or not, depending upon how useful it is at a given time to people, that depends what is the type of job we've taken up.
दूसरे आपको पहचान देते हैं या नहीं देते, ये इस पर निर्भर करता है कि उस समय उन्हें उससे कितना फायदा मिला और इस पर भी कि आप क्या काम कर रहे हैं।
Now, I must say this,
अब मुझे कहना होगा, मैं कहूं,
see, uh, today wherever I go, people are saying things, oh, he's a yogi, he's a mystic.
देखिए, आज मैं जहां भी जाऊं लोग बातें करते हैं, अरे वे योगी हैं, वे मिस्टिक हैं।
They don't know a damn thing about me being a yogi or a mystic, okay?
उनको मेरे योगी या दिव्यदर्शी होने के बारे में कुछ भी पता नहीं है, ठीक है? उन्हें नहीं पता एक योगी या मिस्टिक क्या होता है।
They don't know what is a yogi, what is a mystic.
पर अब क्योंकि इसे पूरी दुनिया में पहचान मिल चुकी है तो सभी तालियां बजा रहे हैं।
Now because it's internationally recognized, everybody's clapping their hands.
मैं वही बातें पिछले 35 सालों से बोल रहा हूं, किसी ने ध्यान नहीं दिया।
I've been saying the same thing for last thirty-five years. Nobody thought anything about it.
अब अमेरिका में लोग तालियां बजा रहे हैं तो यहां भी लोग ताली बजाने लगे हैं, ठीक है?
Now somewhere else in America, people are clapping their hands, here also they started clapping their hands, okay? It means nothing to me, all the recognition.
मेरे लिए इसका कोई मतलब नहीं है इस पहचान का। किसी दिन अगर लोग वाकई ये पहचान पाएंगे कि एक योगी होना क्या होता है और वो ऐसा बनना चाहेंगे तो यह अद्भुत होगा।
Someday if people truly recognize what is being a yogi and they're inspired to become that, that's wonderful. Of course, there are many people who are inspired by that.
हालांकि कई लोग ऐसे प्रेरित हुए हैं,
But
पर मैं कह रहा हूं, मेरे आसपास रहने वाले लोग और मेरे परिवार वाले भी, अगर मैं एक पेड़ के नीचे बैठा हुआ हूं, यही योगी होता, कोई पहचान न होती, वे मेरे योगी होने को कुछ भी नहीं मानते।
I'm telling you, even people who are near around me, including my family, if I were sitting under a tree, same yogi, no recognition in the world, they wouldn't think nothing of my being a yogi.
You understand?
आप समझे?
Today, because it's internationally recognized, everybody is saying this is…
आज क्योंकि इसकी एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान है तो सभी कह रहे हैं वे एक महान योगी हैं।
he's a great yogi. They don't know what the damn…
उन्हें कुछ नहीं पता कि एक योगी होता क्या है, उन्हें कुछ पता ही नहीं है।
what this damn yogi is about. They don't know a damn thing about it. It is just that many people see it's useful to them.
कई लोगों को इसमें अपना फायदा दिखता है, बस इसीलिए पहचान मिली है।
So there is recognition.
आइए इसे समझते हैं।
Let's understand this.
लोग मेरे जीवन की क्वालिटी को नहीं पहचान रहे, वो ये पहचान रहे हैं कि मुझसे उन्हें क्या फायदा है।
People are not recognizing the quality of who I am. They're recognizing the usefulness that I am to them.
सिर्फ यही बात पहचानी जाती है।
Only that part gets recognition. The quality of what I am, only a handful of people will recognize that, rest will not even know what the hell it is.
मैं वास्तव में क्या हूं सिर्फ कुछ ही लोग इसे पहचान पाएंगे, बाकी लोग कभी जान ही नहीं पाएंगे।
<laughs> And it's okay
और ये ठीक है।
मुझे लगता है आपने बहुत सुंदर बात कही। और मैं सोचता हूँ, अगर मुझे यहाँ इसे अपनी भाषा में कहना हो,
अरे अपनी भाषा में मत कहिए।
मेरी भाषा यानी जो मैं आपके सामने बोल सकता हूँ, तो मैं कहूँगा, जो आप कर रहे हैं उसे करते रहिए। एक दिन लोग इसका महत्व देखेंगे और तब आपका समय आएगा, जैसे इनका आया और लोगों ने तालियां बजाई। तो आप सभी रिटेल पेशेवर लोग, लोगों के विचारों की चिंता न करें, अपना काम करते रहिए। क्या मैंने ये सही कहा है? क्या मैं सही कह रहा हूँ?
अरे आपने कांट छांट कर दी।
It's a deduction <laughs> I would say that if your…
मैं कहूंगा, अगर आपके काम से आपकी खुशी प्रकट होती है तो पहचान मिले या ना मिले क्या फर्क पड़ता है?
if your work is an expression of your joyfulness, whether recognition or no recognition, what does it matter? You're finding an opportunity to express your joy.
आपको अपनी खुशी प्रकट करने का मौका मिल रहा है।
And if you look at your own life and see the moments where, where you're in pursuit of your happiness, what is the quality of those moments?
और अगर आप अपने जीवन में ये देखें कि जिन पलों में खुशी की तलाश की जाती है वे पल कैसे होते हैं, और जिन पलों में खुशी जाहिर की जाती है वे पल कैसे होते हैं, उन दोनों में क्या फर्क है, तो आप पाएंगे कि खुशी जाहिर करने के पल जिंदगी के बेहतरीन पल होते हैं।
The moments when you're expressing your joy, what is the quality of those moments? If you see, you will see whenever you're expressing your happiness or joy, they are the best moments in your life.
अगर आपके काम से आपकी खुशी प्रकट होती है तो आपके काम के पल आपके जीवन के बेहतरीन पल होंगे।
If your work is an expression of your joy, your working moments will be the best moments of your life.